तो लीजिए मैं फिर आगई आपके लिए एक आमेजिंग सी डील लेकर जी हाँ मैं आज आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ 110 गजे बने हुए 3BHK के फ्लैट को जो आपको बहुत सारी फैसलिटीज के साथ मिल रहा है बहुत ही खुब सुध इंटीर के साथ फ्लैट मिल रहा है मैट्रो की किनेक्टिविटी बहुत ही पास मिल रही है और इतनी अच्छे प्राइम लोकेशन पे आपको ये फ्लैट मिल रहा है तो आपको मिस्क्यों ही करना है बस आप एक काम कीजिए जहाँ है वहीं में बैट चाहिए और मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रही है और मैं आपको दिखाती हुए ये व्यूरिफूर सा 3BHK का फ्लैट तो आप सभी का सौकत है आपके खुद के चैनल हों पोर सेल में और मैं शिल्पी शिर्वास तब आज आप सभी को लेकर आए हुँ 110 कज़े बने हुए 3BHK के फ्लैट के अंदर जहां आपको बहुत सारी फैसिल्टीज मिलने वाली है ये फ्लैट आपको मंसराम जैसे प्रैंग लोकेशन पर मिल जाता है Metro Station नवादा से सिर्फ और सिर्फ 200 मिटर के डिस्टेंस पर जीहां सिर्फ और सिर्फ 200 मिटर के डिस्टेंस पर ये फ्लैट मिल रहा है साथ में आपको मिल जाती है इस flat में left and car parking की facility हम आपको दे रहे हैं up to 90% तकी home loan की facility साथ में आपको एक floor पे यहां मिल जाती है दो units जो दोनों ही front side में है जी हाँ, आपको दोनों ही 3BH के flat मिल जाती है और दोनों ही front side में बने हुए है और बहुत ही amazing खुबसर से interior के साथ है तो चलिए बिना time कवाए हम start करते हैं इस beautiful living area से तो यहां से लेते हैं हम entry और entrance पे आपको बहुत ही बहतर इन से locks मिल जाते हैं देन उसके बाद हम आजाते हैं अपने beautiful से spacious living area की तरफ जो बहुत ही खुबसरत interior के साथ बनाया गया है सबसे पहले मैं अगर flooring की बात करूँ तो flooring पे आपको बहुत ही खुबसरत से tiles मिल जाते हैं अगर आप देखोगे तो यह real में देखने में आपको wood लगेगा लेकिन नहीं यह tiles हैं जो wood के color के use किये गये हैं बहुत ही खुबसरत सा color है और बहुत ही अच्छे quality का use किया गया है साथ में मैं आपको दिखाती हूँ front wall तो इस side आपको बहुत ही खुबसरत सा wallpaper मिल जाता है जो बहुत ही प्यारा लग रहा है wood का आपको लग रहा होगा जो wood इतना shape का कट कर देना wood जैसा ही अमने एक wallpaper यूज किया है जो बहुत ही अच्छे quality का है दोनों side अगर आप देखोगे तो आपको मिल जाती है profile LED lights साथ में दोनों side आपको एक सर्माइका का काम मिल जाता है और जिसके बीच में एक copper की lining की गई है बहुत ही बहतरीन सा आपको एक wood मिल जाता है जिसको हम सर्माइका कहते हैं तो बहुत ही amazing सा काम किया गया है और सच बताओं तो ये वाला wallpaper बहुत ही match कर रहा है बहुत ही classic look दे रहा है आपके पूरे के पूरे living area में तो similar काम इधर भी किया गया है जो आपको side मिल रहा था बहुत ही पहला लग रहा है इस साइड आपको profile LED lights भी मिल रही है तो ये आपको beautiful सा wallpaper हो गया जो आपको front wall है वो हमने बहुत ही खुपसर तरीके से आपको design करके दिया है और यहाँ पे आप अराम से L shape, U shape आपको जैसा sofa लगाना है आप easily लगा सकते हो क्योंकि आपको यहाँ पे बहुत ही बहतरी inside space मिल रहा है देन उसके बाद जस्टिस के सामने आपको बहुत ही खुपसर तरी टीवी उनिट मिल जाता है बहुत ही खुपसर तीवी उनिट मिल रहा है चलिए हम स्टार्ट करते हैं नीचे से तो नीचे आपको बहुत ही खुपसर दिजाइन के साथ दो डो डोल्स मिल रहा है अगर आप ध्यान से देखोगे यह नीचे जमीन से अटाच है तो आपको बहुत ही अच्छे कॉलिटी का मिल रहा है दो डोल्स मिल रहा है आपको यहाँ पर फ्लावर कोट्स को लगा के दे रहे है उपर आपको मार्बली श्लूक में बहुत अमेजिंग सा काम मिल रहा है बहुत ही प्यादा सा वुट का काम किया गया है यहाँ पर आप अराम से जितना साइज का टीवी आपको लगाना है आप अराम से लगा सकते हैं दोनों साइड आपको वुड के लेयाउट मिल जाती है जिसका कलर डिफरेंट है बहुत ही खुबसरत है बीच में हमने कोपर की लाइनिंग दी है और इसके अंदर ब्लू कलर की LED लाइट्स हम आपको लगा के दे रहे हैं तो बहुत ही खुबसरत सा आपको यहां पे TV पैनल मिल जाता है जो आपके living area को बहुत जादा खुबसरत दिखा रहा है तो उसके बाद मैं आपको ceiling भी दिखा देती हूँ तो ceiling जो आपको मिल जाई है बहुत जादा बहतर ही जाती है अगर आप design देखोगे तो बहुत खुबसरत है आपको यहां पे LED lights मिल रही है cob lights मिल रही है तीन तरह के LED lights मिल रही है yellow, blue and white आपको त्री तरह के LED lights मिल जाते है बीच-बीच में आपको cob lights मिल रही है और बीच में काफी unique तरीके का आपको एक lamp यानि शैंडलियर मिल रहा है जो काफी unique तरीके का है और बहुत खुबसरत look दे रहा है और just this side आपको मिल जाता है आपके split AC के लिए wiring यानि कि घर में आप जानते हो कितनी जादा हो रही है तो हमें split AC चाहिए बहुत जादा खुबसरत भी है साथ में अगर आप all over color देखे तो आपको एक बहुत ही प्यारा सा pink and white color में बहुत खुबसर सा kitchen जाता है first of all चले start करते हैं पहले यहां से तो यहां आपको मिल जाती है बड़ी सी pantry यहां बिना pantry के आज़को kitchen बिल्कुल अधूरा होता है तो इसलिए हम यहां पे आपको दे रहे हैं spacious pantry जहां पे आपना समान रख सकते हैं बहुत साथा space आपको pantry में मिलने वाला है then उसके बाद हम kitchen के तरफ आते हैं तो आपको यहां पे बहुत सारा space मिल रहे हैं सबसे पहले यहां पे देखते हैं तो यहां पे आपको sanitary fittings मिल जाती है बरतन होने की यहां sink area आपका हो गया और जहां पे बरतन वगयर आराम से side हो सकते हैं अराम से उसके बाद इसके उपर देखोगे तो हमने pink color में आपको डॉल्स दिया है बहुत amazing से वो pink color भी नहीं है बहुत अलग color है बहुत प्यारा बहुत ही सुन्दो सा color आपको दे रहे हैं यहां हमने chimney आपको लगा के दे दी है inside भी आपको बहुत सारे draws मिल रहे हैं आपको समान वगयर रखने के लिए chimney तो है ही साथ में ventilation के दिए हम आपको window भी बहुत अच्छी दे देते हैं inside again आपको बहुत बढ़ा सा draw मिल रहा है उसके बाद अगर आप देखोगे तो आपको slab area का color अलग है आपको chocolatey से color में आपको मिल जाता है उसके बाद उपर के tiles का बात करो तो बहुत ही amazing से पैटन के साथ उपर का टाइल आपको मिल रहा है जो बहुत जादा खूबसूरत लग रहा है एक, दो, तीन, चार, चार्चर स्विच बोर्ड आपको मिल रहा है किचन में इस से इड़ आपको प्रॉपर वाइड करर में tiles मिल रहा है जो किचन में और जादा खूबसूरत लुग दे रहा है आहां, सीलिंग पर भी बात करें तो सीलिंग पर, आपको एक खूबसूरत सा बीच में लैंप मिल रहा है कॉबलेड्स और LED लैट्स आपको सब कुछ मिल रहा है बहुत जादा spacious kitchen आपको मिल रहा है, आप यहाँ पर अराम से खरेयों के खाना बना सकते हैं, बहुत ही बहतर निन के color के साथ, इस साइड आपको मिल जाता है आपका attached washroom, जो आपके living area से attached है, जिसको आप guest washroom भी कह सकते हो, इतना जादा spacious है, कि मैं अंदर आके अराम से आपको काम किया गया है, fittings हम करा के दे रहे हैं, ये वाला area बहुत खुब सर तरीके से utilize किया गया है, open self बनाए गया है, जिसको आप decorative items सब सकते हैं, हमने already आपको रखके दिया है, इस साइड आपको washroom area आजाता है, नीचे drawers मिल रहे हैं, ऊपर आपको beautiful सा mirror भी मिल जाता है, तो washroom area आपको बहुत ही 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 बहुत ह आपने फर्स बेड्रूम के तरफ जो आप कलर कॉंबिनिशन देखोंगे बहुत जादा सोच समझ के किया गया है पूरा का पूरा बेड्रूम एक कलर कॉंट्रास को ध्यान में रखते हुए बनाए गया है सबसे पहले हम बॉल पेपर देख लेते हैं बहुत ही फ्लावर सा आपते फेर जो आपको कलर आपने देखा बॉल पेपर का उसी कलर को कॉंटेणियू निव करते हैं इतनी बड़ी अलमीरा हूं आपको इस रूम में दे देते हैं बहुत जादा बड़ी अलमीरा मिल रही है आप थे किलमीरा है है यहां पर प्रता नं बहुत ही amazing बहुत खुबसत कलर है सच बताओं बहुत प्यारा कमरा है ये आपको सच बताओं एक बार में देखने पर पसंद आ जाने वाला है उसके साथ मैं fall ceiling अगर आपको दिखाओं तो fall ceiling भी उतनी ही जादा खुबसत रखी गई है LED light से साथ, cob light से साथ और आपको बहुत खुबसर सा pattern मुझाता है ventilation की कोई फिकर मत कीचिए क्योंभी ventilation के लिए इस साइड आपको बहुत बड़ी window दी गई है और just उपर window इसी के लिए space दिया गया है तो बहुत खुबसर सा ये bedroom था color contrast आपने देखा बहुत amazing, बहुत खुबसर था एक color को continue करते हुए पूरा का पूरा bedroom हमने design किया है और आज कर क्या ही चाहिए होता है जब हम अपना नया घर देखते हैं उसको खुदी बनाते हैं तो सभी चीजों का ध्यान रखते हैं कि decorative items किस color के होंगे wall का color क्या होगा, almira का color क्या होगा सभी चीजों को ध्यान में रखते हैं इस तरीके से हमने हर एक camera का एक theme choice किया है एक theme के awarding हमने पूरा का पूरा camera design किया है जैसे कि आप ये वारा देख लीजे हमने पूरा का पूरा theme रखा है यहापे आपको golden, brown color मिलेगा जादा तर तो बहुत amazing सा theme इस room का भी रखा है सबसे पहले बॉल पेपर देखा जाए तो हमने वही golden को continue करते हुए dark golden आथरा सा light way में बहुत amazing सा बॉल पेपर यूज किया है बहुत एच्छी quality का है अगर color को देखा जाए तो इसी को continue करते हुए हमने similar color में आपको बहुत बड़ी सी अलमीरा देदी है first पहले तो हम यह देखते है dressing area मिल रही है आपको proper dressing area full length mirror नीचे आपको ज्वास मिल रहे है उपर आपको बहुत बड़ा cabinet मिल रहा है साथ में यहां पे भी आपको बहुत बड़ी सी अलमीरा मिल रही है साथ में मैं handless की बात करूँ बहुत ही अच्छे quality के handless हमने use किये है बहुत ज्यादा अच्छा है साथ में इस साथ ही आपको मिल जाता है आपका attached washroom सिकरेस्टी जैसा मैं आपको common washroom दिखाया था उतना ही खूब सुरत आपका attached washroom आपको मिल रहा है नीचे के tires proper black रखे गए है white color के spray patterns है fittings सारी हम कराके दे रहे है बहुत ही beautiful color के साथ आपको मिल जाता है आपका washroom सारी fittings हम कराके दे रहे है और बहुत सब्सक्राइश है देन उसके बाद इस side आपको मिल जाती है window जहां अपके घर में बहुत अच्छी हवा आने वाली है उपर window AC के लिए आपको space मिल रहा है आपके घर में बहुत अच्छी हवा रोश्नी आने वाली है आप देख सकते हो बहुत ही amazing सा काम किया गया है just इसके aside आपको बहुत खुब सा TV unit मिल जाता है बहुत ही प्यारे प्यारे हमने sopies आपको लगा के दे रहे है बहुत जादा amazing open self बना के दिया गया है जहां पे आप decorative items रख सकते हो हमने आपको already लगा के दिया है तो आप अपने according भी decorate कर सकते हो with cob light focus light मिल रहा है आपको इस side आप TV place कर सकते हो नीचे आपको ड्रॉस मिल रहा है तो बहुत ही खुबसरत सा आपको यह वाला रोम मिल जाता है अब ceiling में दिखा दूँ तो ceiling का pattern बहुत ज्यादा प्यारा है आपको cob light LED lights मिल रहा है मिल रहा है और बहुत ज्यादा खुबसूरत है देन उसके बाद मैं जाए जो थार्ड बेड्रूम के तरफ तो जैसे मैं आपको बताया था color तो आप इस रूम का भी देख सकते हो बहुत जादा खुबसूरत रखा गया है बॉल पीपर आप देखोगे बहुत जादा खुबसूरत है बहुत प्यारा सा color है जो बहुत जादा पसंद आने वाला है आपको एक बहुत ही खुबसूर से परपल डार्क परपल करर में आपको एक फ्लावर सा लुक मिल रहा है दने इसको कंटिन्यू करते हुए हमने यहां पर आपको गैन एक बहुत बली से सबसे पहले आपकी बाल करी तो चलिए देख लेते हैं जलक आपके बाल राग करने के दिए तो उसके बाद में दिखारना चाहूंगे आपको आपकी फॉल सीलिंग, जो फॉल सीलिंग है वो भी बहुत खुबसरत है, LED लाइट, स्कॉब लाइट के साथ है, बहुत खुबसरत सा पैटन है, तो ये था आपका 110 गच्वे बना हुआ 3BHK फ्लाट जो बहुत जादा सुन् मिल जाती है, लेट अन कापाकिंग है, मनसराम जैसे प्राइम लोकीशन में बनाया गया है, नवादा मेटर स्टेशन से स्विफ और से 200 मेटर के डिस्टंस पर मिल रहा है, बहुत खुबसरत सा फ्लाट आपको मिल रहा है, बहुत अच्छे दाम में मिल रहा है, तो बिलकु मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तके लिए स्टे सेफ।